स्वागत है बच्चों हमारे चैनल पर। हम आपके लिए लेकर आए हैं कक्षा छः और सात की प्रवाह कार्य पुस्तिका विषय हिंदी में से कार्यपत्रक नंबर अड़सठ। इससे पहले हमने सभी कार्यपत्रक इसमें डाल दिए हैं। यदि आपने नहीं देखे हैं तो अवश्य देख लें। शुरू करते हैं। इस कार्यपत्रक में कहानी से पात्रों की भावनाओं के बारे में निष्कर्ष निकालना और विश्लेषण कर पाने की दक्षता दी हुई है। पहले कुछ पढ़ने के लिए एक पैराग्राफ है, उसको पढ़ते हैं। गर्मियों के दिनों में एक चींटी बहुत प्यासी थी। कुछ देर चलने के बाद वह एक नदी के पास पहुँची। सामने पानी था, लेकिन वह सीधे नदी में नहीं जा सकती थी, इसलिए वह एक पत्थर पर चढ़ गई। जैसे ही उसने पानी पीने की कोशिश की, वह सीधा नदी में गिर गई। उस नदी के किनारे एक पेड़ की टहनी पर एक कबूतर बैठा था। उसने चींटी को पानी में गिरते देख लिया। उसने चींटी की मदद करने के लिए उस तेज़ी से एक पेड़ से एक पत्ता तोड़कर नदी में चींटी के पास फेंक दिया। चींटी उस पत्ते पर चढ़ गई। थोड़ी देर बाद पत्ता तैरता हुआ नदी के किनारे पहुँच गया। चींटी ने पत्ते में से छलांग लगाई और उसने पेड़ पर बैठे कबूतर को धन्यवाद दिया। तो इस तरह से ये कहानी थी और इसमें से प्रश्न हैं। ऊपर लिखी कहानी के आधार पर एक से पाँच प्रश्नों के उत्तर दें। कबूतर ने चींटी के लिए पत्ता क्यों फेंका? चींटी को डराने के लिए, चींटी का मजाक उड़ाने के लिए, चींटी की मदद करने के लिए। तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं। ऑप्शन नंबर ग इसमें सही है, चींटी की मदद करने के लिए। यहाँ हम सही का निशान लगा देंगे। प्रश्न नंबर दो है, डूबते तिनके को सहारा से आप क्या समझते हैं? क, परेशानी में कोई मदद नहीं मिलना। ख, परेशानी में थोड़ी मदद मिलना। तो परेशानी में थोड़ी सी मदद मिल जाने से जो मदद मिलती है उसको डूबते को तिनके का सहारा कहते हैं। तो ख ऑप्शन इसमें सही होगा, परेशानी में थोड़ी मदद मिलना। प्रश्न नंबर तीन है, कबूतर के स्थान पर आप होते तो चींटी की मदद कैसे करते? तो उत्तर होगा, हम चींटी को किसी चीज़ के सहारे पर बिठाकर निकाल लेते। इसका आंसर आप अपने अनुसार भी लिख सकते हैं। प्रश्न नंबर चार है, क्या आपने कभी किसी की मदद की है? अपने शब्दों में लिखो। तो हमने एक चिड़िया की मदद की जो घायल थी, उसकी सेवा और मदद की। तो इस तरह से आपने भी कुछ किया हो तो आप अपनी भाषा में लिख सकते हैं। प्रश्न नंबर पाँच है, नीचे दी गई स्थिति में आप क्या करेंगे? स्कूल में भूकंप आने पर। तो हम अगर जानते हैं भूकंप के बारे में तो हम सभी बच्चों को खुले स्थान पर ले जाएँगे और सुरक्षित जगह पर बैठने को कहेंगे, जैसे कि टेब, लकड़ी की टेबल के नीचे, ऐसी जो चीज़ें होती हैं उनके नीचे छुप कर बैठ जाएँ और यदि बाहर निकलने की खुली जगह हो तो वहाँ निकल जाएँ। घर का पता भूलने पर पुलिस से संपर्क करेंगे या फिर किसी के टेलीफोन का इस्तेमाल करेंगे, मोबाइल का इस्तेमाल करेंगे और अपने घर वालों को सूचना देंगे। ग, घर में चोर घुसने पर चुपचाप मोबाइल या मैसेज, मोबाइल पर मैसेज या फ़ोन करेंगे पुलिस को या रिश्तेदार को। घ, पेपर में प्रश्न न आने पर उसका उत्तर लिखेंगे। पहले दूसरे प्रश्न का हल करेंगे जो हमको आते हैं, बाद में सोच विचार करके इस प्रश्न का हल बाद में लिखेंगे। तो इस तरह से ये अपना कार्यपत्रक नंबर अड़सठ कंप्लीट होता है। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।